अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Kuwait खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहले जो खबर आ रही है, civil service commission set rules for shifting work. साथियों, कुवैत में सीएससी के बारे में आप जानते होंगे, जिसको कहा जाता है सिविल सर्विस कमीशन। तो सिविल सर्विस कमीशन को लेकर सिविल सर्विस कमीशन के तरफ से एक रूल बनाया गया है, शिफ्ट किया गया है वर्किंग को लेकर, यानी कौन कौन काम कितने बजे करेंगे इसको लेकर दोस्तों सिविल सर्विस कमीशन के तरफ से दोस्तों एक तरह का रूल रेगुलेशन बनाया गया है, ताकि एम्प्लॉय को भी इससे फ़ायदा हो और जो कंपनी है या फिर जो डिपार्टमेंट है उससे भी उससे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो। तो साथियों, ये किस टाइप का बनाया गया, वैसे तो बहुत ही बड़ा दोस्तों बड़ी है, मैं आपको इस बारे में नहीं बताता था, पर शॉर्ट में आपको बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि कंटिन्यूस 24 आवर ऑपरेशन, दोस्तों 24 घंटा वहाँ पे काम चलेगा। Designating worker is required to operate seriously 24 hour per day, 24 घंटा वहाँ दोस्तों काम चलेगा। दूसरा है अलाइनमेंट विद डिपार्टमेंट कम कॉम्पिटेंसी, दोस्तों वहाँ पे अलाइनमेंट किया जाएगा डिपार्टमेंट के साथ। Nature assign employ worker and shift, यानी दोस्तों शिफ्टिंग के तौर पे वहाँ पे आप काम करवाया जाएगा, यानी छः घंटे का शिफ्ट, फिर छः घंटे का शिफ्ट, फिर छः घंटे का शिफ्ट, यानी मान के चलिए तीन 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 शिफ्ट वहाँ पे काम करने की संभावना है। तीसरा है बायोमेट्रिक अटेंडेंस वेरिफिकेशन होगा। अब दोस्तों वहाँ पे पहले अटेंडेंस किस तरह लिया जाता था, यानी आप वहाँ पे काम करने गए, अब किस तरह से अटेंडेंस होता है वो मैं नहीं जानता हूँ, क्योंकि वहाँ पे कभी मैं काम किया नहीं हूँ। पर अब वहाँ पे बायोमेट्रिक अटेंडेंस वेरिफिकेशन होगा, यानी जो भी वहाँ पे एम्प्लॉय काम करते हैं उन लोगों का फिंगरप्रिंट लेकर फिंगरप्रिंट लेकर ही वेरिफिकेशन प्रोसेस होगा कि आप उस दिन आए हो या नहीं आए हो। क्योंकि दोस्तों इस तरह से बहुत दिनों से, महीनों सालों से वहाँ पे फर्जरी काम हो रहा था हर डिपार्टमेंट में। वो क्या होता था कि किसी दूसरे वर्कर के द्वारा अटेंडेंस बना दिया जाता था, वहाँ पे पहले ये सब चीज़ें होती थी, पर अब ये सब भी नहीं हो पाएगा। चौथा है ऑर्गेनाइजेशनल कॉम्पिटेंसी रिक्वायरमेंट, यानी दोस्तों एक तरह का वर्क सेंटर पे ऑर्गेनाइज किया जाएगा, यानी किस तरह से सिस्टम बनाया जाएगा कि काम करने का शिफ्टिंग क्या होगा। रिस्ट्रिक्शन ऑन शिफ्ट असाइनमेंट, दोस्तों पूरी तरह से रिस्ट्रिक्शन होगा शिफ्ट असाइनमेंट में, जैसे कि सेक्रेटरी, टाइपिस्ट, एडमिनिस्ट्रेटर और individual handling information system technology, जो फंक्शन जो होगा can not be assign shift system में होगा। वहीं पे सुपरवाइजरी पोजीशन का होगा दोस्तों, वो लिमिटेशन का काम वहाँ पे होगा, तो इसके बारे में दोस्तों आपको जानकारी वहाँ से मिल जाएगी। अब चलते हैं अगली खबर की ओर। अगली खबर आ रही है thirteen arrest for gambling in Ahmadi and Farwaniya government. साथियों, कुवैत में क्रिमिनल सेक्रेटरी सेक्टर के तरफ से लगभग 30 लोगों को गिरफ्तार किया गया है गैम्बलिंग के आरोप में। गैम्बलिंग का मतलब धांधली या फिर दादागिरी या ग्रुपबाजी करना, सिंपल भाषा में आप समझ लीजिए, जो कि अहमदी और फरवनिया एरिया से दोस्तों गिरफ्तार किया गया है। ये लोग काफ़ी दिनों से दोस्तों वहाँ पे पैसे की धांधली करते थे, मोबाइल फ़ोन वगैरह को छीनते थे और गैम्बलिंग करके सेटलमेंट वगैरह करते थे। जैसा कि वीडियो के समय दोस्तों देख सकते हैं, सभी का एक तरह का ग्रुप था, वहाँ पे गिरोह था, सभी को गिरफ्तार कर कर कानूनी कार्रवाई की जा रही है।
अगली जो खबर आ रही, Kuwait unveil new government, PM Sheikh doctor Mohammed Al Sabah to lead cabinet of thirteen minister. भाइयों, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, कुवैत के पीएम का जब से कुवैत के आमिर की मौत के बाद वहाँ पे दूसरे आमिर को चुना गया डॉक्टर डॉक्टर मोहम्मद अल सबा साहब को। उनके आने के बाद ही दोस्तों वहाँ पे तेरह नए मिनिस्टर को वहाँ पे चुना गया है, यानी चेंज कर दिया गया है। अब साथ ही जो भी नई सरकार आती है वो अपने हिसाब से वो कैबिनेट को रखती है। अगली जो खबर आ रही है, seven caught running two local liquor factory. सात लोगों को दोस्तों अरेस्ट किया गया है, जैसा कि वीडियो में स्क्रीन पे आप देख सकते हो। ये लोग क्या कर रहे थे, लोकल शराब को बनाते थे, एक तरह का ये मान के चलिए कि लोकल शराब की फैक्ट्री को चला रहे थे। लगभग इसके पास एक सौ इक्यासी बैरल कंटेनर मिला है जो कि इंटॉक्सिकेटिंग सब्सटेंस है। चार सौ तेरह शराब की बोतलें मिली हैं और बहुत सारे अल्कोहल ड्रिंक मिली है और चार डिस्टिलेशन डिवाइस भी मिला है जिससे वहाँ पे वहाँ पे मिलाया जाता था। और सभी मैन्युफैक्चरिंग टूल्स को वहाँ पे पाया गया, जो जिसके बाद सभी को जब्त कर लिया गया है और सभी शख्स को गिरफ्तार कर कर कानूनी कार्रवाई की जा रही है। तो दोस्तों ये कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ साथ ही नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, टेक केयर।